नमस्कार, मैं RenuMishra अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज के इस वीडियो में मैं बहुत ही सुंदर Designer handbag बना रही हूँ। इस बैग को SamosaBag भी कहते हैं और ना इसको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। इस बैग के ऊपर जो ये मोती वाला वर्क है वो भी हाथ से किया हुआ है। आप इस बैग को किसी भी फैब्रिक से बना सकते हैं। अगर आपके पास कुर्ती बनाने के बाद कपड़ा बच गया हो या ब्लाउज़ का कोई ऐसा पीस रखा है जिसका यूज़ ना हो तो उससे भी इस बैग को आसानी से बना सकते हैं। तो मैंने देखिए हाफ जो है इसमें कपड़ा वेलवेट का लगाया है और हाफ कपड़ा इसमें क्विल्टेड फैब्रिक लगाया हुआ है। तो यहाँ पर देखिए दोनों तरफ मैंने पॉकेट बनाया है और बैग अंदर भी देखिए काफ़ी बड़ा है, बहुत सारा सामान आप इसमें रख सकते हैं। देखने में छोटा लगता है लेकिन बहुत ज़्यादा सामान इसमें आ जाता है और इसको ना बनाना भी बहुत ज़्यादा आसान है। तो चलिए अब इस बैग को बनाना शुरू करते हैं। अगर आप नॉर्मल कपड़ा ले रहे हैं, अगर ब्लाउज़ का या फिर कुर्ती का कपड़ा ले रहे हैं या कोई भी कपड़ा ले रहे हैं तो आपको पहले क्विल्टिंग करनी होगी, जिसमें आपको अस्तर फोम लगा के क्विल्ट करना पड़ेगा। लेकिन ये जो फैब्रिक है ना, इसमें देखिए ये ऐसे आता ही है मार्केट में, क्विल्ट करने की ज़रूरत नहीं रहती है, इसको क्विल्टेड फैब्रिक कहते हैं। तो पहले मैं यहाँ पर देखिए मोती लगा ले रही हूँ, तो आप चाहे तो लेस वगैरह लगा सकते हैं या मोती कुछ भी लगा सकते हैं। तो अपने हिसाब से आप इसके ऊपर जैसा डिज़ाइन बनाना चाहे बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैं मोतियाँ लगा रही हूँ। जब भी हम मोती वगैरह लगाते हैं तो इस बात का ध्यान रहना चाहिए कि जो धागा है ना वो मोती के ऊपर ना आए। कम से कम छः सात बार अच्छे से इसमें टाँके लगा लें ताकि ये खुले ना। उसके बाद पीछे की तरफ ना अच्छे से गांठ लगा के उसके बाद धागे को कट कर लें। तो इसी तरह से बाकी सब मोती मैंने लगा लिया है। इस तरह से मैंने दो पीस रेडी कर लिया है, ठीक है। दो पीस ये मोती लगाकर तैयार कर लिया। दोनों बिल्कुल बराबर हैं। दोनों की जो लंबाई है ना वो नौ इंच है और जो चौड़ाई है वो है आठ इंच। नाइन बाई एट का ये दो पीस है। अब इसके बाद क्या करना है, इसमें हमें पॉकेट लगाना है। पॉकेट लगाने के लिए ऊपर से ना दो दो इंच पे निशान लगा लेना है दोनों में। तो यहाँ दो इंच पे निशान मैंने लगा लिया है। अब जो दो इंच पे निशान लगा है ना, इसको हमें कट करना है। तो अब इसको कट कर लेते हैं। कट करने के बाद दोनों के बीच में हमें जिप को लगाना है। यहाँ पर भी, यहाँ पर भी जिप को लगा लेंगे। तो यहाँ कपड़े के ऊपर जिप को पहले उल्टा रख के सिल लेना है। अब जिप को ऊपर की तरफ करके और यहाँ पर प्रेस स्टिच करना है। उसके बाद कपड़े का जो दूसरा भाग है उसको जिप के दूसरे साइड में मिलाना है और फिर इसको सिल लेना है। अब इसको भी ऊपर की तरफ करना है और यहाँ पर भी प्रेस स्टिच कर लेना है। बिल्कुल इसी तरह से दूसरा जो पीस है उसमें भी जिप लगा लेना है। अब दोनों में जिप लग गया है। इसके बाद क्या करना है, हमें इसी के बराबर का प्लेन कपड़ा लेना है और फिर दोनों को इस तरह से मिलाते हुए और चारों साइड से सिल लेना है। इसी तरह से हम दोनों पॉकेट सिलकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से दोनों पीस को मिला के और चारों साइड से सिल लेंगे।
अब साइड से जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम काट लेंगे। तो इस तरह से दोनों पॉकेट बनकर तैयार हो गया है। अब पॉकेट बनाने के बाद हमें बेल्ट को बनाना है। तो यहाँ पर दो पीस बेल्ट लेना है। दोनों की बेल्ट की लंबाई है पंद्रह इंच और जो चौड़ाई है वो है दो इंच। फिफ्टीन बाई टू का ये दोनों बेल्ट है। अब दोनों किनारे से ऐसे मोड़ना है, फिर बीच से मोड़ के सिल लेना है। इसी तरह से दोनों बेल्ट को सिलकर रेडी कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए दोनों बेल्ट सिल गया है। अब इसे हमें बैग में लगाना है ऊपर की तरफ। अब साइड से ना दो दो इंच पे निशान लगा लेना है। तो यहाँ पर देखिए ऊपर की तरफ दोनों साइड से दो दो इंच पे निशान लगा लिया है मैंने। अब जो दो इंच पे निशान लगाना है वहीं पर हमें बेल्ट को रखकर सिलना है। इस तरह से बेल्ट को रखेंगे और इसको सिल लेंगे। बिल्कुल इसी तरह से दूसरा जो बेल्ट है उसको दूसरे वाले पीस में रखना है जहाँ पर हमने निशान लगाया है और फिर इसको सिल लेना है। तो अब इस तरह से दोनों में बेल्ट को सिल लेंगे। अब ये पॉकेट लग गया है, अब बेल्ट भी लग गया है। इसके बाद हमें ऊपर का जो कवर है वो बनाना है। तीसरा पीस मैंने लिया है। तो ये मैंने प्लेन वेलवेट का कपड़ा लिया है जिसको मैंने क्विल्ट कर लिया है अस्तर और फोम लगा के। तो इसका नाप देख लेते हैं। इसकी जो लंबाई है, चौड़ाई इसकी नौ इंच है और इसकी जो लंबाई है बारह इंच है। ट्वेल्व बाई नाइन का ये एक पीस है। अब इसको बीच से फोल्ड करेंगे और दो बराबर भाग में इसको कट करेंगे। अब इसको कट करने के बाद इन दोनों के बीच में हमें 12 इंच लंबा जिप लगाना है। तो यहाँ पर जिप में मैंने दो रनर लगाया है, आप चाहे तो एक रनर भी लगा सकते हैं। कपड़े के ऊपर जिप को उल्टा रख के पहले सिल लिया है, उसके बाद जिप को ऊपर की तरफ करके और यहाँ पर प्रेस स्टिच कर लिया है। अब जो कपड़े का दूसरा भाग कट किया है उसको जिप के दूसरे साइड में मिलाकर सिल लेना है। उसके बाद अब इसको भी ऊपर की तरफ करके और यहाँ पर भी एक बार सिलाई कर लेंगे। तो अब ये जिप लग गया है। अब जो दोनों पीस है उसमें हमें इसको ज्वाइंट करना है। तो इस तरह से देखिए एक साइड में इसको रखेंगे ऊपर की तरफ और एक किनारे से दूसरे किनारे तक सिल लेंगे। वैसे ही दूसरा वाला जो पीस है उसको इस तरह से दूसरे साइड में रख के सिल लेना है। अब इन सबको जोड़ने के बाद हमें इसमें मैग्नेटिक बटन लगाना है। तो मैग्नेटिक बटन आपको ना किसी भी बैग बनाने वाले शॉप पे मिल जाएगा या फिर जहाँ पर आर्ट एंड क्राफ्ट का सामान मिलता है वहाँ पर आपको आसानी से मिल जाएगा। तो इस तरह से ये मैग्नेटिक बटन आया है। तो इसको पहले थोड़ा सा कैंची से होल कर लेंगे। तो लगभग जहाँ पर बेल्ट लगा है वहाँ से लगभग आधा इंच नीचे इस तरह से कैंची से या फिर किसी भी नुकीली चीज़ से होल कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर हम मैग्नेटिक बटन लगाएंगे। उसके बाद पीछे से इसको लॉक कर लेंगे। इसी तरह से बाकी के साइड में भी इसका जो अगला पार्ट है उसको लगा लेना है।
अगर आपको मैग्नेटिक बटन नहीं मिल पा रहा है तो आप इसकी जगह वेलक्रो भी लगा सकते हैं। इस तरह से इसको लॉक कर लेना है। और फिर इसी के बराबर इसका जो दूसरा वाला भाग है उसको दूसरे साइड में लगाना है। तो इस तरह से आप एक बार नाप लें। फिर दूसरी साइड भी इस तरह से देखिए लगभग बेल्ट के हाफ इंच नीचे होल करके दूसरा जो भाग है बटन का उसको लगा लेंगे। अब इसी तरह से दूसरी साइड भी लगा लेंगे। तो यहाँ पर देखिए एकदम बराबर है ये। तो अब दोनों तरफ ये बटन लग चुका है। अब इसके बाद इसका और जो भाग है साइड वाला उसको हमें लगाना है। तो उसके लिए भी मैंने ये क्विल्टेड पीस लिया है, इसमें भी अस्तर फोम लगा के क्विल्ट कर लिया है। इसकी जो लंबाई है वो है 18 इंच और जो चौड़ाई है वो है साढ़े पाँच inch, eighteen by five point five inch का इसका नाप है। अब इसको देखिए लंबाई में इस तरह से बीच से फोल्ड करेंगे और फिर सेंटर में दोनों तरफ निशान लगा लेंगे। ऐसे फोल्ड करना है और फिर यहाँ एक निशान लगा लेंगे, एक निशान दूसरी साइड। अब सेंटर में इसमें निशान लग गया है। अब जो बैग है ना उसमें भी हमें सामने की तरफ ऐसे देखिए फोल्ड करके और नीचे सेंटर में निशान लगा लेना है दोनों साइड। अब ये निशान से निशान को मिलाते हुए और फिर ये जहाँ तक आ रहा है वहाँ तक सिल लेना है। इस तरह से निशान से निशान को मिलाएंगे, सेंटर से सेंटर को मिलाते हुए ऊपर जहाँ तक ये आ रहा है वहाँ तक पूरा इसको सिल लेना है हमें। इसी तरह से दूसरी साइड भी ऐसे देखिए बराबर रखते हुए सिल लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैं बीच से सिलना शुरू कर रही हूँ ताकि दोनों तरफ बिल्कुल बराबर रहे। इस तरह से देखिए बीच से सिलेंगे और फिर यहाँ पूरा किनारे तक सिल लेंगे। इसी तरह से आप दूसरी साइड भी सिल लेना है। तो अब ये सिल गया है ना। अब दूसरा साइड जो है उसको इस तरह से देखिए सेंटर से सेंटर मिलाते हुए और इसको भी पूरा एक किनारे से दूसरे किनारे तक हम सिल लेंगे। तो यहाँ पर देखिए ये सिल गया है ना। अब इसको इस तरह से देखिए लंबाई में करना है और इसको बराबर करते हुए और पूरा सिल लेंगे। तो एकदम देखिए परफेक्ट मेजरमेंट है, एकदम बराबर हो रहा है। अब इसको एक किनारे से दूसरे किनारे तक सिल के पूरा फिनिश कर लेंगे। इस तरह से सिल लेना है पूरा।
बहुत ही इजी है, बस आप एक बार बनाना शुरू करेंगे ना तो ये अपने आप बनता चला जाता है, बिल्कुल भी ये कठिन नहीं है और बहुत ही कम समय में ये बन जाता है। आपके पास ब्लाउज़ का बढ़िया पीस हो तो उससे भी इस बैग को आसानी से बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से दोनों साइड सिलने के बाद अब ये पूरा कंप्लीट हो गया है ना। अब जहाँ पर सिलाई है उसको हम फिनिशिंग के लिए पाइपिंग कर लेंगे। तो पाइपिंग करने के लिए लगभग एक से डेढ़ इंच चौड़ा कपड़ा लेना है और जहाँ जहाँ सिलाई है ना पूरा एक साइड इसको इस तरह से मिलाते हुए पहले सिल लेंगे। हाँ, पूरा इसको सिल लेना है एक साइड। तो ये एक साइड सिल गया है। अब इसको देखिए क्या करना है, दूसरी तरफ पलटना है ऐसे और फिर डबल फोल्ड करेंगे ऐसे। देखिए दो बार मोड़ना है और फिर दो बार मोड़ के इसको सिल लेना है। इस तरह से दो बार मोड़ते हुए इसको सिल लेंगे। बस पूरे बैग में ऐसे पाइपिंग कर लेना। तो यहाँ पर देखिए पूरे बैग में ये पाइपिंग हो चुका है, पूरी फिनिशिंग के साथ ये बैग एकदम कंप्लीट है। और देखिए बहुत ही आसानी से यह बैग बन गया है। अब फटाफट से इस बैग को सीधा करके देख लेते हैं, कोना वगैरह अच्छे से निकाल लेते हैं। तो देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारा ये बैग बनकर रेडी हुआ है। और जो इसमें मोतियों का काम हाथ से किया हुआ है इसकी वजह से ये और भी ज़्यादा सुंदर लग रहा है। तो आप भी इस बैग को ज़रूर बनाइए, बहुत ही इजी है और बहुत ही सुंदर लगता है। जो भी देखेगा बहुत ही तारीफ़ करेगा। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये बैग और ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट शेयर करें, ताकि मैं आप लोगों के साथ और अच्छी अच्छी नई नई वीडियो शेयर कर सकूँ। मेरा ये वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.